एवरीवन, मैं आकांक्षा। आज हम जानेंगे ज़िंदगी से तालमेल। राहत इंदौरी ने अपनी एक शेर में काफ़ी मानी खेज बात कही है। उंगलियाँ यूँ ना सब पर उठाया करो, खर्च करने से पहले कमाया करो। ज़िंदगी क्या है खुद ही समझ जाओगे, बारिश में पतंग उड़ाया करो। दरअसल जीवन की राहों में कई बार विफलताओं से हमारा सामना होता है। ज़िंदगी की रफ्तार मध्यम पड़ जाती है, मन कुंठाओं से भर जाता है। ऐसे में सकारात्मक सोच और आत्मविश्वास जैसे हमसे ओझल हो जाते हैं। लेकिन ऐसी स्थिति हमेशा नहीं रहती, इसलिए जब भी ऐसी स्थिति आए तब संतुलन का दामन कसकर पकड़ लेना चाहिए। यह याद रखना चाहिए कि किसी पड़ाव पर रुक जाना ज़िंदगी नहीं है, आगे बढ़ना ही होगा। ने भी इसे समझ लिया, उसके लिए हर दिन एक पुनर्जन्म की तरह होता है। ऐसे लोग सच्चाई का सामना करते हैं और उसी में सुकून की तलाश करते हैं। जो चीज़ नहीं होती उसके लिए बेसुकून नहीं होते। जब हम जन्म लेते हैं तब हमें कहाँ पता होता है कि ज़िंदगी किस ओर मोड़ेगी, पर हम चलते जाते हैं और वह एक मुकम्मल रूप लेती रहती है। सौंदर्य, अवसाद, मिलन, विछोह, प्रेम, बेवफाई आदि एहसासत से हमारा सामना होता है और ज़िंदगी इन तमाम रंगों के सज्जित रहती है। तमाम तरह की भावनाओं के साथ सामंजस्य बिठाना हमारे लिए जितना आसान हो पाए, ज़िंदगी उतनी ही सुंदर होती है। का मकसद इसके भेदों तक पहुंचना है और दीवानगी इसका एकमात्र रास्ता। यहाँ दीवानगी का मतलब है चीज़ों को उसके सही स्वरूप में लेना और उससे तालमेल के साथ रास्ता खोजना।